नमस्कार दोस्तों, मेरे पामिस्ट्री चैनल में आप लोगों का स्वागत है और आज ये पाम आया है 42 इयर्स एक लेडी के, जो अभी प्रेजेंट सिचुएशन में हाउसवाइफ है, लेकिन चाहते हैं कि आगे चल के अपने बिजनेस शुरू करें, हॉर्टिकल्चर के बिजनेस। इनके एक रिलेटिव का पाम हम लोगों ने पहले ही एनालिसिस कर चुके हैं, तो उन्होंने उनके रिलेटिव के एक पाम भेजे, मैं जानता नहीं उनके रिलेटिव में कौन होते हैं, तो उनके ये पाम है और ये जानना चाहते हैं इनके बारे में। तो इनके पाम आया और मुझे एक इंडिकेशन इनके पाम में दिखी, एग्जैक्ट साइन नहीं, इंडिकेशन। मैंने एक बहुत साल, एक साल डेढ़ साल हो चुकी है, मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था मिसकैरेज के बारे में, लेडीज़ के पाम में मिसकैरेज के बारे में। वहाँ पे मैंने बहुत सारे इंडिकेशन का जिक्र किया था। वो सारे इंडिकेशन में अगर एक दो इंडिकेशन किसी के पाम में हो, एक ही इंडिकेशन नहीं, दो, एक दो या तीन इंडिकेशन हो, तो ऐसा सिचुएशन बन सकती है लेडीज़ के पाम में। तो अगर आप किसी के पाम देख रहे हैं और मेरी एनालिसिस को यहाँ पे देख के आप डायरेक्ट उनको वो प्रेडिक्शन दे देंगे तो थोड़ा सावधान रहिएगा, क्योंकि इस तरीके का सेंटिमेंटल प्रेडिक्शन देना खतरनाक भी हो सकती है, किसी को ईगो को हर्ट भी कर सकती है। तो हमेशा ध्यान में रखिएगा ये सारे चीज़, बहुत सारे सेंटिमेंटल प्रेडिक्शन होते हैं। लेकिन मैंने इनके पाम में दो तीन साइन उस तरीके से देखा, इसलिए मैंने इनको कॉन्फिडेंटली वो प्रेडिक्शन दे पाया। थोड़ा देख लेते हैं। तो मैंने जो इनके रिलेटिव उन्होंने पाम भेजे थे, मैंने उनको पूछा, उन्होंने डायरेक्ट नहीं भेजा था लेडी ने, तो मैंने अगर डायरेक्ट भेजते मैं पूछता नहीं, तो उन्होंने डायरेक्ट नहीं भेजा तो मैंने इनको पूछ पाया, इनके रिलेटिव थे इसलिए मैंने इनको पूछ पाया क्या कि इनके कुछ मिसकैरेज इश्यूज थी पास्ट में, does she have miscarriage issues in past, answer yes में आया। तो कभी भी डायरेक्टली किसी लेडीज़ को मत पूछिएगा अगर वो डायरेक्ट अपने पाम भेज रहे हैं, और किसी इनडायरेक्टली किसी के द्वारा भेज रहे हैं तो ज़रूर पूछिएगा, तो आप कंफर्म भी हो जाएंगे। तो ये हमें मिल, मिल गया है कि हाँ, वो जो चीज़ इनके पाम में इंडिकेशन कर रही थी उसकी रिजल्ट उनको मिली। वो सारी चीज़ क्या थी, वो इंडिकेशन को थोड़ा देख लेते हैं और उनको लाइफ लाइन को भी बारीकी से देखना पड़ेगा। इनके लाइफ लाइन में बहुत सारे प्रॉब्लम हमें दिख रही है। तो वो सारे इंडिकेशन क्या थी, अगर इनके लाइफ लाइन को अगर हम लोग देखें तो एक तो लाइफ लाइन नॉर्मल वे में नहीं जा रही है। नॉर्मल वे कैसी होती है, लाइफ लाइन यहाँ से उठ रही है, ठीक है, इसको इस तरीके से जाना चाहिए था एक राउंड शेप में, लेकिन ये जा नहीं रही है। एक लाइफ लाइन यहाँ से उठ रही है, इस तरीके से जा रही है, एक लाइफ लाइन यहाँ से उठ रही है और ये जाके सीधी माइंड लाइन में मिल रही है। एक सिस्टर लाइन यहाँ से उठ रही है और ये एक बड़ी सी आइलैंड या जॉब की फॉर्मेशन बना रही है। पहली इरेगुलरिटी तो हमें यहीं से मिल रही है कि लाइफ लाइन यहाँ पे रेगुलर नहीं है। ये वाली जो लाइन है ये भी मार्स लाइन नहीं है, ये भी एक लाइफ लाइन की ही हिस्सा है। तो ये सारे लाइफ लाइन पहले हमें डिस्टर्बेंस की इंडिकेशन दिखा रही है।
दूसरी इंडिकेशन क्या है, एक बड़ी सी राहु लाइन इस लाइफ लाइन को कट कर रही है और यहाँ पे वो जॉब की फॉर्मेशन से निकल रही है। जॉब की फॉर्मेशन से अगर कोई कनेक्ट हो, स्टार की फॉर्मेशन, जॉब की फॉर्मेशन से कोई राहु लाइन कनेक्ट हो और वो लाइफ लाइन को काटे, वहाँ पे बड़ी डिस्टर्बेंस की इंडिकेशन होती है। दूसरी और एक इंडिकेशन, ये सारे चीज़ को हटा देता हूँ, क्लियर आप लोगों को दिख जाएगी। यहाँ पे देखिए एक क्लियर जॉब की फॉर्मेशन दिखेगी आपको मार्स माउंट में, और यहाँ से एक लाइन निकल के ये भी लाइफ लाइन को कट रही है। बहुत दिन पहले की बात है इसलिए थोड़ी हल्की पड़ गई, लेकिन ये भी एक जॉब की फॉर्मेशन से आती हुई लाइन है जो लाइफ लाइन को कट रही है। तो ये जो तीन चार हमें इंडिकेशन मिली, बैड इंडिकेशन मिली लाइफ लाइन से, ये सारे उस एनालिसिस में डिटेल में दिया हुआ है, तो डिटेल में नहीं जा रहा हूँ। ये सारे इंडिकेशन क्लियर कर रही है कि इनके इस तरीके का सिचुएशन आ सकती थी ज़िंदगी में और जो आ भी गई, कि इनके मिसकैरेज हो चुकी है। आगे चल के अगर लाइफ लाइन को देखेंगे तो ये कि जो टोटल बड़ी सी जॉब की फॉर्मेशन बना रही है, ये करीब करीब इनके एज अगर हम लोग कैलकुलेशन करें तो करीब करीब 45 46 तक तो चल रही है। तो वहाँ तक तो ये इनके लाइफ लाइन को थोड़ी बहुत कम एनर्जी देगी, इनकी लाइफ को इनकी ज़िंदगी में कम एनर्जी देगी, थोड़ी बहुत छोटी मोटी बीमारी से घिरे रहना, क्योंकि जॉब की फॉर्मेशन हो ना, बड़ी सी जॉब की फॉर्मेशन हो लाइफ लाइन में, तो छोटी मोटी बीमारी से आप लोग बहुत लंबे समय तक उससे आप लोग सफ़र करते हैं। जैसे कि एलर्जी हो जाए, किसी का कुछ आ, शुगर आ जाए, जो लंबी बीमारी होती है लंबे समय तक चलते हैं, दवाई लेके भी क्योर नहीं होती है, लेकिन बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी क्रिएट नहीं करती है ज़िंदगी में। उस तरीके का ज़िंदगी में प्रॉब्लम आती है जब इस तरीके का जॉब की फॉर्मेशन, बड़ी सी जॉब की फॉर्मेशन लाइफ लाइन में दिखे। तो ये तो आपकी कंटिन्यू करेगा 45 तक, कुछ ना कुछ डिजीज़ आपका होता ही रहेगा, छोटी मोटी होती रहेगी, जाती रहेगी। लेकिन बात की अगर कंडीशन देखूँ तो वहाँ पे कट दिखेगी हमें, तो 45 के बाद ऐसे भी आपकी लाइफ लाइन तो ठीक हो रही है, स्ट्रांग हो रही है, लेकिन वहाँ पे और भी कुछ बैड इंडिकेशन हमें दिख रही है। एक तो ये कट है, तो वहाँ पे जाके ये जॉब फॉर्मेशन ख़त्म होने के बाद ही 46 के अराउंड जाके आपकी सेहत में कुछ खराबी आने की इंडिकेशन दिख रही है। दूसरी क्या चीज़ है, दूसरी अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे बहुत ही डेंजर सिचुएशन बन रही है, बहुत ही हल्की है लेकिन बहुत ही डेंजर सिचुएशन है। वो चीज़ क्या है, वो चीज़ है यहाँ पे फिर से देखिए एक जॉब की फॉर्मेशन बना रही है, एक छोटी सी जॉब की फॉर्मेशन, और ये सीधी जाके लाइफ लाइन को कट रही है, बहुत डीपली कट कर रही है। ये करीब करीब होगी आपकी सिक्सटी ईयर्स के करीब एज होगी जब तब की सिचुएशन। तो यहाँ पे भी आपकी सेहत में खराबी होने की इंडिकेशन दिखा रही है। दूसरी और एक चीज़, तीसरी और एक चीज़ है कि आपकी मरकरी लाइन तो है तो बहुत स्ट्रांग, आपको बिजनेस में बहुत बड़ी सक्सेस दे पाएगी, लेकिन ये वेनस माउंट से आने के कारण ये लाइफ लाइन को कट कर रही है, जो दिखा रही है कि आपके स्टोमक या रिले लीवर से जुड़ी हुई प्रॉब्लम हो सकती है।
वो होने का भी चांस है। पेट से जुड़ी हुई समस्या, लीवर से जुड़ी हुई समस्या होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है जब इस तरीके का मरकरी लाइन दिखे पाम में। तो ये जो सारे सिचुएशन है ये दिखा रही है कि आपकी ओवरऑल जो टोटल लाइफ लाइन है ये सिचुएशन अच्छी नहीं है। तो ये क्या तकलीफ देगी आपकी लाइफ लाइन में? तकलीफ मतलब आप कम जिएंगे ऐसा नहीं, लेकिन आप बेहतर नहीं जिएंगे, बहुत अच्छी तरीके से एनर्जेटिक वे से बहुत स्वस्थ अब जिएंगे, इस तरीके से नहीं होती है। तो इसकी रेमेडी आपको ज़रूर करना है, पहले हेल्थ फिर वेल्थ। तो हेल्थ के लिए आपको क्या क्या रेमेडी करनी है? पहले तो आपको रेड कोराल धारण करना चाहिए, जिसे मूंगा कहते हैं। पंद्रह कैरेट के करीब ले लीजिएगा, इधर ये फिंगर में या इस फिंगर में गोल्ड के साथ ज़रूर पहन लीजिएगा, अच्छी क्वालिटी के लीजिएगा। दूसरी तीन मुखी रुद्राक्ष मिलती है, बड़ी साइज़ की लीजिएगा तीन मुखी रुद्राक्ष, अगर हिमालय या नेपाल के हो तो सबसे बढ़िया रहेगी। वो लीजिएगा, गले में चांदी के साथ धारण ज़रूर करके रखिएगा। दो तीन साल के अंदर वो चेंज भी करते रहिएगा रुद्राक्ष, दो तीन साल हो जाने के बाद आप उसे चेंज भी करते रहिएगा। तो इस तरीके से करना है। तीसरी क्या करना है, फिजिकल एक्टिविटी में रहना है, आइदर जिम ज्वाइन करना है, हार्ड एक्सरसाइज करना है या फिर योगा करना है, कुछ ना कुछ आपको करना ही है। तो ये आपको हमेशा बाहर से एनर्जी देती रहेगी। योगा करने से, फिजिकल एक्सरसाइज करने से हम लोगों की जो लाइफ लाइन की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाती है। कोई प्रॉब्लम हम लोगों को दिखती नहीं, क्योंकि बाहर से हम लोग एनर्जी लेते हैं, हम लोग अपने मसल को और बोन को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना देते हैं और वो सारे जो ये बीमारी वगैरह रहते हैं इससे वो फाइट कर पाते हैं। तो ये ज़रूर कीजिएगा। तो ये हो गई आपकी लाइफ लाइन की एनालिसिस। अभी हम लोग चलेंगे आपकी ओवरऑल पाम की ओर और, और देखेंगे आप में क्या-क्या और खासियत है। चलिए एक बार आ, एक फुल पाम ले लेते हैं। तो ओवरऑल अगर पाम को देखेंगे तो पाम काफ़ी बड़ी है, लेडीज़ के पाम के हिसाब से पाम हमें काफ़ी बड़ी दिख रही है और रेक्टेंगुलर शेप के हैं। तो रेक्टेंगुलर शेप के हैं, बड़ी साइज़ की पाम है, तो बात वहीं पे आ जाती है। ऐसे लोगों में मैनेजमेंट की स्किल बहुत बढ़िया रहती है, लीडरशिप क्वालिटी भी अच्छी रहती है, बैठे बैठे काम ये लोग अच्छी तरह से कर पाते हैं। और दूसरी बड़ी साइज़ की पाम होने के कारण ऐसे लोग खुद भी खूब मेहनती होते हैं। थम की देखे, थम की अगर आकार देखेंगे, थम भी लंबाई में ठीक ठाक है, तो लीडरशिप क्वालिटी अच्छी रहेगी, इन्फ्लुएंस क्वालिटी अच्छी रहेगी और फिनेंशियली काफ़ी साउंड रहेंगे। यहाँ पे जॉब की साइन हमें क्लियर बनता हुआ दिख रही है, क्लियर कट इंडिकेशन है कि ऐसे लोग पैसे वाले अच्छे खासे ज़रूर बन पाते हैं। व्हील और लॉजिक पार्ट को देखेंगे तो लॉजिक पार्ट हल्की सी लंबी है और पाम भी रेक्टेंगुलर शेप में है, तो इनमें लीडरशिप क्वालिटी और मैनेजमेंट स्किल बहुत अच्छी रहेगी। ये दूसरों से काम बहुत अच्छी तरह से करवा सकते हैं। इस तरीके का बेहतरीन क्वालिटीज़ इनमें ज़रूर होंगी। विल पावर भी छोटी नहीं है, तो फिजिकल मेहनत या खुद की एग्जीक्यूशन की बात आ जाए तो ये भी उसे कर ज़रूर पाएंगे।
बाकी सारी फिंगर की फॉर्मेशन ठीक है, कोई भी कहीं पे भी दिक्कत नहीं है। चलते हैं माउंट्स की ओर। मरकरी माउंट बहुत ही स्ट्रॉन्ग मरकरी माउंट है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग, कितनी जगह ले रही है, कितनी ज़्यादा उभरा हुआ है। उसके साथ साथ ये स्ट्रॉन्ग मरकरी लाइन, यहाँ से और एक मरकरी लाइन फेथ लाइन से आ रही है और ये धीरे धीरे करके मरकरी माउंट की तरफ बढ़ भी रही है। साथ में मरकरी माउंट में खड़ी लाइन भी दिख रही है। तो ये स्ट्रॉन्ग मरकरी लाइन और मरकरी माउंट का स्ट्रॉन्ग होना, उभरा हुआ जगह ज़्यादा लेना, ये दिखा रही है कि आप में बिजनेस सेंस बहुत अच्छी रहेगी। तो जो आपकी आइडिया है बिजनेस करना, उसमें आपको सक्सेस ज़रूर मिल पाएगी। आप लोग बिजनेस बहुत अच्छी तरह से कर पाते हैं, कोई भी चीज़ की एनालिसिस हो उससे बढ़िया तरीके से कर पाते हैं। आ, या फिर कई बात आ जाए अकाउंट्स की, वो भी आप लोग अच्छी तरह से मेंटेन कर पाते हैं। आप लोगों के यहाँ पे ये जो खड़ी लाइन है ये दिखा रही है कि आप में हीलिंग क्वालिटीज़ भी रहती है अच्छी और लिक्विड मनी की भी प्रॉब्लम नहीं रहती है। तो ये सब कुछ खासियत रहेगी आप में। चलते हैं सनमाउंट की ओर। सनमाउंट भी बहुत ही अच्छी उभरी हुई है, बहुत ही अच्छी उभरी हुई है सनमाउंट। और यहाँ पे एक बहुत बड़ा ट्रायंगल के फॉर्मेशन बन रही है जो फिश साइन के बराबर होती है। ऐसे लोग पैसे वाले ज़रूर बनते हैं, फाइनेंशियली साउंड ये है, आगे भी रहेंगे, काफ़ी अच्छे आप पैसे भी जोड़ पाएंगे। बहुत बढ़िया ट्रायंगल की फॉर्मेशन आपकी सनमाउंट में बनता हुआ हमें दिख रही है। तो ये इसे करीब करीब आप फिश साइन ही पकड़ लीजिए। यहाँ पे भी दिखेंगे हम लोग को इस तरीके का फेम वाली फिश साइन की फॉर्मेशन भी बनता हुआ दिख रही है, तो काफ़ी फेम मिलेगा। ये फेम आपको वैसे ही मिलेगा अगर आप कोई काम भी नहीं करते तो देखिएगा आपकी जो रिलेटिव है, जो रिलेशनशिप में है, क्योंकि आप हाउस वाइफ है तो रिलेटिव से ही ज़्यादा ये आपको प्रभावित करेगा कि आपको वहाँ पे काफ़ी फेम है। आगे चल के जब बिजनेस करेंगे तो उसमें भी आपको ये फेम देगी, काफ़ी अच्छी फेम देगी। ये फेम की इंडिकेशन है। ये ट्रायंगल फिश साइन की तरह होती है और ये काफ़ी पैसे और सक्सेस देती है। चाहे आप काम करें या ना करें, आपके पास पैसे भरपूर रहेगा इस साइन की वजह से। आपकी हस्बैंड कमा के देगा, कोई आपको गिफ्ट देगा, किसी भी तरीके से दे सकती है, लेकिन आपके पास पैसे भरपूर रहेगा। और जब आप खुद कमाएंगे तब तो पैसे ज़रूर आ पाएगी और ज़्यादा आ जाएगी। और क्या क्या चीज़ है, यहाँ पे बड़ी सी ट्रायंगल की फॉर्मेशन, उसके साथ साथ छोटी सी ट्रायंगल की फॉर्मेशन भी बन रही है। तो मल्टीपल प्रॉपर्टी होगी और प्रॉपर्टी बड़ी भी होगी। एसेट आपके पास मल्टीपल भी होगी और काफ़ी बड़ी भी होगी। बड़ी छोटी मिला के मल्टीपल प्रॉपर्टी आपके पाम में क्लियर इंडिकेशन दिखा रही है। नॉलेज लाइन भी है, तो जो भी आपकी प्रैक्टिकल काम की नॉलेज रहेगी उसको अगर काम में लाएंगे तो आपको काफ़ी अच्छी सक्सेस मिल जाएगी। चाहे कोई रेगुलर काम कर रहे हैं जिससे पैसे नहीं कमा रहे, लेकिन वो आपकी हॉबी है, उस वही आपकी नॉलेज अगर आप कन्वर्ट करते हैं बिजनेस में तो उससे आपको काफ़ी अच्छी सक्सेस मिल जाएगी। सैटर्न माउंट को देखेंगे तो सैटर्न माउंट में जो हमें दिख रही है, खड़ी लाइन दिख रही है, तो ये रहती है धनरेखा। धनरेखा अगर पाम में हो तो अच्छी साइन होती है, ऐसे लोग अच्छे खासे पैसे ज़रूर जमा कर लेते हैं। यहाँ पे देखेंगे आधी सी शुक्र वलय है, इसे क्रॉस साइन मत समझिएगा, सटर्न माउंट पे क्रॉस साइन नहीं है, ये आधी सी शुक्र वलय है जो दिखाती है कि पैसे के मामले में ये साइन भी आपको थोड़ी बहुत मदद ज़रूर करेगा। दो दो लाइन आ रही है, कंप्लीट एक भी नहीं हो रही है। तो ये जो आधी सी शुक्र वलय बन रही है ये आपको फाइनेंशियल मामले में काफ़ी अच्छी सक्सेस देगी। यहाँ से भी एक लाइन आ रही है, बीच में गैप बन रही है, ठीक है, लेकिन कंप्लीट नहीं हो, कंप्लीट होती तो बहुत अच्छी और रिजल्ट देती, लेकिन जो भी जिस तरीके का सिचुएशन है वो भी आपको काफ़ी अच्छी मदद कर पाएगी। सैटर्न की माउंट दबी हुई है और सैटर्न की फिंगर काफ़ी लंबी है, तो सैटर्न माउंट भी आपकी काफ़ी पॉजिटिव है। जुपिटर माउंट को देखेंगे, ठीक ठाक हमें दिखेगी साइज़ में और उभरा हुआ ज़्यादा है, तो ये दिखा रही है कि आपके जुपिटर माउंट भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। खाना आप ज़रूर अच्छा बनाते होंगे, उसकी इंडिकेशन हमें यहाँ पे दिख रही है। सलमन रिंग है, तो जो भी काम करेंगे आप निष्ठा के साथ करेंगे। ऐसे लोग काफ़ी निष्ठावान होते हैं अपने कामों में और धर्म के प्रति भी निष्ठा रहती है ऐसे लोगों की, और मिस्टिकल साइंस में भी ऐसे लोगों की काफ़ी इंटरेस्ट रहती है। यहाँ पे देखेंगे एक साइन बन रही है जिसे हम लोग फैमिली एसेट की या फैमिली प्रॉपर्टी के सक्सेस या उससे बेनिफिट मिलने का इंडिकेशन है। तो पूछते नहीं ज़मीन जायदाद से फ़ायदा मिलने का भी इंडिकेशन आपके पाम में यहाँ पे हमें बनता हुआ दिख रही है। जुपिटर माउंट पे यहाँ पे स्क्वायर साइन भी बन रही है, जो जिसे टीचर स्क्वायर कहते हैं। ऐसे लोग अच्छे लीडर बनते हैं, अच्छे टीचर ज़रूर बन पाते हैं। दूसरों को सिखाने का जो क्वालिटीज़ है ऐसे लोगों में काफ़ी अच्छी रहती है। अभी आएंगे आपकी मार्स माउंट की ओर, और जो आप बिजनेस चूज़ कर चुके हैं हॉर्टिकल्चर या एग्रीकल्चर, उसकी जो बिजनेस की जो मेन सक्सेस देती है, क्योंकि ये खाने का कोई प्रोडक्ट नहीं होगी, तो ये आपकी टोटली खाने का भी प्रोडक्ट होता है एग्रीकल्चर में, तो भी आपको सक्सेस मिल जाती है क्योंकि आपकी जुपिटर माउंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रही है। लेकिन ये टोटली फुल्ली हॉर्टिकल्चर से जुड़ी हुई है, तो आपकी मार्स माउंट ही आपको रिजल्ट दे पाएगी। तो आपकी लाइफ लाइन इस तरीके से बाहर की तरफ जाने के कारण आपकी मार्स माउंट बहुत बड़ी हो रही है। दोनों के दोनों मार्स माउंट, डिफेंस मार्स भी आपकी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो जब मार्स माउंट स्ट्रॉन्ग हो जाए तो ऐसे लोग एग्रीकल्चर के अगर काम करते हैं तो आप लोगों को काफ़ी अच्छी सक्सेस मिल जाती है। तो आपकी मार्स माउंट काफ़ी बड़ी है, जिनके कारण आपकी जो एग्रीकल्चर में सक्सेस आपको ज़रूर मिल पाएगी। किसी भी एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई कामकाज हो, हेवी मशीनरीज से जुड़ी हुई कामकाज हो, रियल एस्टेट से जुड़ी हुई कामकाज हो, किसी भी कामकाज हो जहाँ पे ज़मीन जुड़ा रहेगा वहाँ पे आपको सक्सेस ज़रूर मिल पाएगी। तो इस बिज़नेस में भी आपको ज़रूर सक्सेस मिल जाएगी। और साथ में मूंगा भी धारण करेंगे, जिसे रेड कोरल मैंने कहा, वो भी एग्रीकल्चर के बिजनेस में काफ़ी अच्छी मदद करती है। तो उस वो स्टोन आपको सेहत के साथ साथ आपकी बिजनेस में भी काफ़ी अच्छा सक्सेस दे पाएगी। वेनस माउंट की ओर ध्यान देंगे स्ट्रॉन्ग वेनस माउंट है, लग्जरी लाइन दिख रही है तो काफ़ी लग्जरी भी रहेगी आपकी ज़िंदगी में। खड़ी लाइन भी दिख रही है, मेहनत करेंगे तो उस हिसाब से आपको अच्छी रिजल्ट भी मिल पाएगी। ये मेहनत की जो रिजल्ट वेनस माउंट से निकलती है ना, ये सिर्फ पैसे के नहीं होते, पैसे के ज़रूर होते हैं लेकिन सिर्फ पैसे के नहीं होते। अगर मैंने जो कहा आपको, आप एक्सरसाइज कीजिए या योगा कीजिए, तो अगर वो करते हैं तो आपको तीन चार महीने में ही अपनी बॉडी में, अपनी शरीर में आपको वो एनर्जी जो फ्लो है वो आपकी ज़िंदगी में आपको इफ़ेक्ट आता हुआ दिखेगा। आप खुद ही रियलाइज़ कर पाएंगे कि आपकी ज़िंदगी, आपकी जो एनर्जी है ज़िंदगी में, आपकी सेहत जो है कितनी अच्छी तरह से सुधर जाएगी, क्योंकि यहाँ पे खड़ी लाइन है, वहाँ पे भी मेहनत करेंगे तो आपकी सेहत में भी वो आपको अच्छा रिजल्ट दिखने लगेगा। चलते हैं आपकी मून माउंट की ओर। स्ट्रॉन्ग मून माउंट है, स्ट्रॉन्ग मून माउंट दिख रही है हम लोगों की। आपकी जो मेन फेथ लाइन है वो यही से शुरू हो रही है। लाइफ लाइन की छोटी छोटी ब्रांचेस भी निकल रही है। तो ये ट्रैवल की इंडिकेशन है। अगर आप ट्रैवल करना चाहेंगे तो ट्रैवल भी कर सकते हैं, फॉरेन का ट्रैवल का भी इंडिकेशन है। एक इन्फ्लुएंस लाइन इस तरीके से इसे बाद में भी डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पे थोड़ी कर लेते हैं। इस तरीके से जाके ये मेन फेथ लाइन में मिल रही है मून माउंट के यहाँ से। तो ये इंडिकेशन कर रही है फॉरेन मनी का आपके साथ कनेक्शन हो सकती है। किसी भी तरीके से, क्या इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस हो, मल्टीनेशनल कंपनी के साथ जोड़ के कामकाज हो, या कोई अपोजिट सेक्स, चाहे वो आपका हस्बैंड हो, ब्रदर हो, आपके कोई कॉलीग हो, जो आगे चल के आपको हेल्प करेगा आपके करियर में और आपको उसके उनके वजह से आपके करियर में काफ़ी अच्छी सक्सेस मिल जाएगी। ये सब कुछ हो सकती है या इसके साथ कुछ एक दो चीज़ आपके साथ हो सकती है। तो ये सब होने का इंडिकेशन आपकी इन्फ्लुएंस लाइन से हमें पता चल रही है। मून माउंट में और क्या है, और भी ट्रैवल लाइन है, बहुत सारे ट्रैवल लाइन आपके मून माउंट में हमें देखने को मिल रही है। ये जो सारे लाइन बनते हैं मून माउंट में, ये सारे ट्रैवल लाइन ही है, तो काफ़ी ट्रैवल रहेगी आपकी ज़िंदगी में। चलते हैं आपकी मेन लाइंस की ओर। हार्ट लाइन की फॉर्मेशन अच्छी नहीं है। यहाँ पे जॉब की फॉर्मेशन बन रही है, यहाँ पे दो दो पैरेलल लाइन से जोड़ के ये लाइन बन रही है, एक सिंगल लाइन से आपकी हार्ट लाइन नहीं बन रही है। तो इस तरीके का फॉर्मेशन अगर हार्ट लाइन में हो तो अच्छी नहीं होती है। हार्ट से जुड़ी हुई प्रॉब्लम होने के चांस रहते हैं, ब्लड शुगर होने के चांस रहते हैं, बीपी के चांस रहते हैं, मतलब ब्लड प्रेशर के जो डिजीज़ होते हैं वो होने के चांस रहते हैं। तो और फैमिली डिजीज़ अगर कुछ है तो वो भी होने के चांस रहेगा आप में। तो इतने सारे प्रॉब्लम आपके हेल्थ में हार्ट लाइन से भी दिख रही है, लाइफ लाइन से भी दिख रही है। तो हेल्थ का बहुत ज़्यादा ध्यान हमेशा रखिएगा। हार्ट लाइन की और बहुत मेजर कोई फॉर्मेशन नहीं है। रिलेशनशिप को अगर देखेंगे तो छोटी मोटी प्रॉब्लम है, छोटी मोटी प्रॉब्लम के साथ ही आपकी है, बहुत मेजर कोई इश्यूज़ नहीं है। और वैसे आपकी रिलेशनशिप मोटा मोटी ठीक ठाक हमें दिख रही है। माइंड लाइन को देखेंगे तो माइंड लाइन काफ़ी लंबी है।
काफ़ी लंबी हमें माइंड लाइन दिख रही है। तो ये एक प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है ये? अगर माइंड लाइन बहुत ज़्यादा लंबी हो जाए तो ये लोग अगर बिजनेस या कोई भी जॉब या कोई भी काम काज शुरू करते हैं तो ये एक लंबे समय का स्ट्रगल देती है, उसके बाद इनको सक्सेस मिलना शुरू होती है। पहले एक्सपीरियंस देती है, बात ये होती है कि पहले एक्सपीरियंस करवाती है, उसके बाद आप लोगों को सक्सेस मिलती है। तो जो बिज़नेस आप शुरू करना चाहते हैं, अगर उसका आपका कोई प्री एक्सपीरियंस हो, जैसे कि वो आपकी फैमिली बिजनेस है, तो उसमें आपको एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, वो आपके जन्म के साथ साथ ही आपके पास एक्सपीरियंस आ चुकी है। या वो आपकी हॉबी हो, हॉर्टिकल्चर की बात कर रहे हैं तो, तो बहुत सारे फैमिली में या घर में हॉर्टिकल्चर के काम खुद ही करते हैं, घर में गार्डन बहुत सारे लोगों के रहते हैं। तो उस तरीके का भी अब अगर लंबे समय का आपके पास एक्सपीरियंस हो तो बहुत कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर बिल्कुल फ्रेश जा रहे हैं, फ्रेश इस बिज़नेस में आ रहे हैं, तो आपको एक स्ट्रगल पीरियड रहेगी करीब करीब चार साल पाँच साल की। तो उस स्ट्रगल के बाद ही उस बिज़नेस में आपको बड़ी सक्सेस मिल पाएगी। अगर वो आपके चार पाँच साल का स्ट्रगल है तो जहाँ से आप वो बिज़नेस शुरू करेंगे उसी जगह से आपको, या वो फैमिली बिजनेस है तो जहाँ से भी जब से ही आप उस बिज़नेस को शुरू करेंगे वहीं से आपको सक्सेस मिलना शुरू हो जाएगी, नहीं तो वो स्ट्रगल पीरियड आपकी रहेगी। माइंड लाइन के नीचे हमें फ्लोटिंग लाइन देख, देखने को मिल रही है। कुछ भी सक्सेस मिले आपको ज़िंदगी में, आप लोग एंजॉय करते हैं, सक्सेस को एंजॉय करना जानते हैं आप लोग, तो ये एक बहुत अच्छी बात होती है। सक्सेस अगर ज़िंदगी में मिल रही है और अगर हम लोग उसे एंजॉय करते हैं तो अच्छी बात होती है। तो छोटी भी अगर आपको सक्सेस मिलती है तो उसको आप बहुत अच्छी तरह से एंजॉय करते हैं, तो ये एक अच्छी इंडिकेशन है। आप लोग एक बेहतर कैरियर भी पाते हैं और सेटिस्फाई कैरियर भी पाते हैं, तो ये भी अच्छी इंडिकेशन है आपके पाम से हमें देखने को मिल रही है। माइंड लाइन से यहाँ पे हल्का हमें एम्बिशन लाइन उठता हुआ भी दिख रही है। माइंड लाइन से अगर एम्बिशन हो तो ऐसे लोग थोड़ी कैलकुलेटिव हो जाते हैं अपने एम्बिशन को लेके, मतलब रियलिस्टिक रियलिस्टिक एम्बिशन ही रखते हैं ऐसे लोग और उस एम्बिशन को ये लोग कंप्लीट भी कर पाते हैं। ये भी अच्छी इंडिकेशन है। चलते हैं आपकी फेथ लाइन की ओर। तो आपकी फेथ लाइन को देखेंगे तो बहुत अर्ली एज से ही शुरू हुई है, तो ये शायद इंडिकेशन कर रही है कि अर्ली एज में ही आपकी शादी हो चुकी है, क्योंकि आप हाउसवाइफ है और कभी शायद आपने जॉब नहीं की। तो जो ये एज दिख रही है करीब करीब ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव के, जहाँ पे आपको इधर काम मिलने का या जॉब मिलने का इंडिकेशन थी या शादी होने का इंडिकेशन थी, ये दोनों चीज़ों में एक होने का चांस उस एज में दिख रही थी। उसके बाद आपकी फेथ लाइन ठीक ठाक चल रही थी, बहुत सारी लाइंस इधर उधर से आके इस टाइम पीरियड में आपकी फेथ लाइन को कट रही थी, जिनके कारण आपकी फेथ लाइन में थोड़ी बहुत डिस्टर्बेंस यहाँ तक तो थी। ये एज अगर हम लोग देखेंगे तो करीब करीब आपको दिखेगी थर्टी वन तक। तो थर्टी वन तक आपकी ज़िंदगी में पैसे के मामले में थोड़ी बहुत परेशानी ज़रूर थी, चाहे वो आपके हस्बैंड के लो इनकम हो या किसी और वजह से हो, उस टाइम पीरियड तक तो आपके हमें पाम में दिख रही कि पैसे के मामले में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम थी। थर्टी वन के बाद से जैसे आपकी ज़िंदगी टोटली बदल गई और आपकी फाइनेंशियल सक्सेस बहुत अच्छी मिलने लगी। अभी आपकी प्रेजेंट एज जो है करीब करीब 42 के करीब, वो एज आपकी यहाँ पे होगी, जहाँ पे ये एक लाइन इस तरीके से कट रही है। तो ये कुछ दिखा रही है, आइदर आप कुछ इन्वेस्ट करेंगे, बिजनेस में इन्वेस्ट हो सकती है, या कुछ एसेट खरीदेंगे, या आपका कुछ पैसा नुकसान होगा। किसी भी तरीके से हो, आपके जेब से कुछ भारी बड़ी जो पैसा है वो ज़रूर जाएगा, चाहे वो किसी भी वजह से हो। इसी एज में दिख रही है करीब करीब। तो इस एज के बाद अगर हम लोग आपकी फेथ लाइन को देखें तो फेथ लाइन आपको बहुत अच्छी इंडिकेशन तो दिखा नहीं रही है 44 के बाद से, कंटिन्यू तो है, लेकिन जैसे दिख रही है कि थोड़ी बहुत प्रॉब्लम दिखा, प्रॉब्लम भी दिखा रही है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है। तो 44 के बाद से आपकी फेथ लाइन में बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं है। तो आगे चल के 44 के बाद से आपकी कैरियर में या फिर आपके हस्बैंड के कैरियर में हो सकती है, या फिर आपकी ओवरऑल फैमिली की टोटल इकोनॉमी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आने का इंडिकेशन है, ये हमें दिख रही है। लंबे समय तक चलेगा, करीब करीब 48 49 तक। उसके बाद से फिर से आपकी फेथ लाइन ठीक हो रही है, उसके बाद आपकी फिर से फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। तो मेरी राय में आप इस टाइम पीरियड में अपने खुद के बिजनेस ज़रूर कीजिए। क्यों, मैं आपको डिटेल में अभी समझा देता हूँ। तो क्या करना है, बिजनेस करना है, लेकिन बहुत बड़ी अमाउंट डाल के नहीं करना है, ठीक है ना। क्योंकि इस टाइम पीरियड में अगर आप खुद के बिजनेस करेंगे तो ये जो नेगेटिव इम्पैक्ट है आपकी फेथ लाइन की, ये सिर्फ आपके ऊपर ही रहेगी, आपके बिजनेस के ऊपर ही रहेगी। बहुत ज़्यादा मुनाफा नहीं होगा, नुकसान होता रहेगा। तो क्या करेंगे आप, अपने बिजनेस को छोटा रखेंगे, बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, बिजनेस को छोटा रखेंगे, नुकसान भी होगा तो भी छोटा होगा। तो इस तरीके से आप करीब करीब 44, मैं अभी नहीं कह रहा हूँ, 44 45 के बाद जब आपकी ये सिचुएशन बनता हुआ दिखेगा, आपके सामने ही पिक्चर आ जाएगी कि अभी आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन में तकलीफ आना शुरू हो जाएगी, तब आप इस तरीके का सिचुएशन में, जैसा मैंने कह, कह रहा हूँ उस तरीके का सिचुएशन में चले जाइएगा। तो इसको आप टोटली इग्नोर भी कर सकते हैं इस सिचुएशन को। तो वो सिचुएशन होने शुरू होने के बाद आप अपने बिजनेस को छोटा कर लीजिएगा, लेकिन कभी भी बंद मत कीजिएगा। अगर आप बंद कर देंगे बिजनेस को तो ये कंडीशन आपके हस्बैंड के इकोनॉमी के ऊपर इफेक्ट कर सकती है, ठीक है ना। तो आपका, आपको बिजनेस, खुद के बिजनेस चलाना है, उस टाइम पीरियड में नुकसान हो होने दो, छोटा रखना है, छोटा छोटा नुकसान हो जाएगी। 48 49 तक इस तरीके से आप चला लीजिएगा, 4-5 साल की एक पीरियड रहेगी। उसके बाद से फिर से आपकी जो ठीक ठाक आपकी फाइनेंशियल कंडीशन हो जाएगी। तो ये आपकी स्ट्रगल पीरियड रहेगी करीब करीब 44 45 से लेके 48 49 तक। ये थोड़ी बहुत स्ट्रगल पीरियड आपकी फाइनेंशियल मामले में रहेगी। ओवरऑल अगर इकोनॉमिकली पाम देखे, आपकी पाम की कलर, पाम की जो ये इस जगह को अगर छोड़ दे, ओवरऑल फेथ लाइन की कंडीशन बहुत अच्छी है, माइल लाइन भी काफ़ी शार्प है, अपर माउंट की जगह भी बहुत अच्छी मिल रही है।
और बाकी सारी जो लाइन्स है, जैसे कि फेथ लाइन हो, मरकरी लाइन हो, सन लाइन की पोजीशन बहुत अच्छी है, सन माउंट की पोजीशन, अपर माउंट की सारे पोजीशन, ये दिखा रही है कि आपकी ओवरऑल फाइनेंशियल कंडीशन बहुत अच्छी रहेगी। ओवरऑल फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी रहेगी। अभी से लेके 45, 44 तक भी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी रहेगी। वहाँ से लेके बीच के एक चार पाँच साल की स्ट्रगल पीरियड रहेगी, उसके बाद से फिर से आपकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी हो जाएगी, ठीक ठाक रहेगी। तो ये रही इस पाम की एनालिसिस। आगे एक पाम लेके बहुत जल्द आएंगे। अगर आप भी अपने खुद के पाम का एनालिसिस करवाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपकी फ़ीस डिटेल और कॉन्टैक्ट डिटेल दिया हुआ, उसे देख के मुझे कॉल या Whatsup कर सकते हैं। शुक्रिया आप लोगों का।